चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। अट्ठारह के बाद आधुनिक भारत का इतिहास, मतलब 1885 के बाद आधुनिक भारत का जो इतिहास है वो हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। यहाँ पर मैं एक चीज़ और क्लियर कर देना चाहती हूँ कि गवर्नर जनरल, जितने भी गवर्नर जनरल आए हैं उनके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूँगी ताकि आपको एक सीरीज़ में गवर्नर जनरल मिल जाए और उन्होंने क्या-क्या काम किया है उनके बारे में भी आपको पता हो। और एक चीज़ और कि जो आंदोलन हुए हैं, ठीक है, जितने भी आंदोलन हुए हैं उनका भी मैं एक अलग से ही वीडियो बना दूंगी ताकि सारे आंदोलन आपको एक साथ मिल जाए, ठीक है। तो आज देखते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। अब देखिए, अगर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करें तो एक अंग्रेज़ और सेवानिवृत्त सिविल सेवक ए ओ ह्यूम द्वारा अट्ठारह में क्या हुआ था, इसका गठन हुआ था। अगर बात करें किसकी, अगर बात करें हम ए ओ ह्यूम की, किसकी, अगर बात करें हम ए ओ ह्यूम की, तो ए ओ ह्यूम की जो भूमिका थी वो क्या थे, एक आईसीएस अधिकारी थे। कौन थे? एक आईसीएस अधिकारी थे जो कि कहाँ के निवासी थे, स्कॉटलैंड के निवासी थे। कहाँ के निवासी थे? ए ओ ह्यूम स्कॉटलैंड के निवासी थे, ठीक है। अगर इनके बारे में मैं बात करूँ तो ये क्या एक निष्पक्ष न्यायप्रिय, क्या निष्पक्ष न्यायप्रिय, और इनको क्या भारत और जो भारतीय थे उनसे क्या लगाव था, मतलब ये एक अच्छे इंसान थे, ठीक है। चलिए अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने क्या, इनके द्वारा 1885 में राष्ट्रीय कांग्रेस का क्या हुआ था, गठन हुआ था। 1885 में क्या हुआ था कि इन्होंने शिमला जाकर वायसराय, कहाँ जाकर, शिमला जाकर 1885 में वायसराय, वायसराय डफरिन, किससे मुलाकात की थी, वायसराय डफरिन से मुलाकात की थी और उन्हें समझाया था। फिर क्या हुआ, 25 दिसंबर, कब, 25 दिसंबर 1885 को बम्बई में राष्ट्रीय कांग्रेस संघ की बैठक बुलाई गई और वहीं पर, ठीक है, और वहीं पर आईएनसी का क्या हुआ, गठन हुआ। इसी दिन ह्यूम ने, किसने, ए ओ ह्यूम ने घोषणा की कि 28 दिसंबर अट्ठारह को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का एक सम्मेलन पूना में आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? पूना में आयोजित किया जाएगा। परंतु क्या हुआ, परंतु क्या हुआ, जो पूना में, अगर आपको कुछ याद होगा तो पूना में क्या हुआ था, उस समय प्लेग फैल रहा था, ठीक है। तो प्लेग फैलने के कारण क्या हुआ, जो आईएनसी का पहला अधिवेशन हुआ वो कहाँ पर हुआ, बम्बई में हुआ था। कहाँ हुआ था? बम्बई में हुआ था।
तो अगर मैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बात करूं तो राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? 28 दिसंबर अठारह में हुई थी। स्थान क्या था? बम्बई। बम्बई स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। ये भी इम्पोर्टेंट है। कहाँ पर? बम्बई स्थित गोकुलदास, ठीक है, बम्बई स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में, ठीक है, इसकी क्या स्थान में क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। अब इसके संस्थापक कौन थे? आपको पता ही है, ए ओ ह्यूम थे। अब जो अधिवेशन हुआ था, ठीक है, या कह सकते हैं जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? डब्ल्यू सी बैनर्जी थे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अट्ठारह में बम्बई में डब्ल्यू सी बैनर्जी की अध्यक्षता में पहला अधिवेशन हुआ, जिसमें 72 मतलब बहत्तर प्रतिनिधियों ने क्या लिया था? भाग लिया था, ठीक है। कितने लोगों ने भाग लिया था? बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया था, जिसमें से जो अधिकतर थे क्या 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 थे? पत्रकार और वकील थे। क्या क्या थे? पत्रकार और वकील थे। अगर मैं कुछ मुख्य सदस्यों की बात करूं तो वो मैं वो भी आपको बता देती हूँ कौन कौन थे। दादा भाई नौरोजी, ठीक है, आपके फिरोज शाह मेहता, फिरोज शाह मेहता और दिनशा वाचा। कौन? ये मुख्य कुछ मैंने नेता के बारे में आपको बता दिया, दिनशा वाचा, ठीक है। ये कौन थे? आपके महत्वपूर्ण सदस्य थे। अगर मैं बात करूं कांग्रेस शब्द की, किस शब्द की? कांग्रेस शब्द की, ठीक है दोस्तों। अगर मैं कांग्रेस शब्द की बात करूं तो दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर यह नाम रखा गया था। क्या? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। किसके सुझाव पर? दादा भाई नौरोजी के, नौरोजी के सुझाव पर। चलिए अब आगे देखते हैं। प्रथम दो दशकों, कब? अठारह से 1905 में यह नरमपंथियों वाली थी, लेकिन अंग्रेज़ों के दमनकारी उपायों के कारण कांग्रेस में गर्म विचारों वाले नेताओं जैसे बिपिन चंद्रपाल, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय का उदय हुआ। इनको क्या बोलते हैं? पाल, बाल और लाल, ठीक है। तो क्या हुआ आपको, फिर क्या हुआ, जो कांग्रेस थी वो दो भागों में क्या हो गई थी? बट गई थी। एक तरफ हो गए थे नरमपंथी, दूसरी तरफ हो गए थे गरमपंथी, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे इनके बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं।
बंगाल का विभाजन, ठीक है। अब बंगाल के विभाजन की अगर मैं बात करूँ तो बंगाल का विभाजन लॉर्ड कर्जन द्वारा 16 अक्टूबर, ये 1950 नहीं 1905 है, कब हुआ? 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था। पुराने बंगाल प्रांत को पूर्वी बंगाल और शेष बंगाल बनाकर उसका आकार घटा दिया था। देखिए क्या हुआ था, जो पुराना बंगाल था, ठीक है, जो आपका पुराना बंगाल था उसका क्या, उसको एक भाग कर दिया था उसका पूर्वी बंगाल, जिसे आज बांग्लादेश कहते हैं। इसी वजह से जो एक भाग इधर वाला जो है वो पश्चिम बंगाल है और इधर वाला क्या है, पूर्वी बंगाल है, ठीक है। जो पूर्वी बंगाल और पश्चिम, जो पूर्वी बंगाल और जो शेष बंगाल था उसका मतलब पूरे बंगाल का जो आकार था वो क्या घटा दिया था। और जो उसका मुख्य उद्देश्य था वो क्या था, हिंदू और मुसलमानों में एक सांप्रदायिक खाई का निर्माण करना। मतलब वो जो हिंदू और मुसलमानों के बीच एकता थी उसको तोड़ना चाह रहे थे। आपने सुना होगा ना डिवाइड एंड रूल, तो वही रीति उन्होंने क्या की थी, यहाँ पर अपनाई थी। अगर मैं बात करूँ स्वदेशी आंदोलन, तो स्वदेशी आंदोलन कब हुए थे? 1905 में। लाल बाल पाल और अरविंद घोष ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अगर आपसे पूछा जाए कि स्वदेशी आंदोलन में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी या उससे रिलेटेड कौन से नेता है, तो लाल बाल पाल और अरविंद घोष में इसने क्या निभाई थी, मुख्य भूमिका निभाई थी। कांग्रेस ने जी के गोखले की अध्यक्षता में 1905 के बनारस के अधिवेशन में पहली बार स्वदेशी का क्या किया था, आह्वान किया था और जगह-जगह क्या आंदोलन होने शुरू हो गए थे। जो विदेशी वस्तुएं थी उनकी क्या होली जलाई गई थी, ठीक है। लोगों ने कॉलेजेस में जो विदेशी कॉलेजेस थे उसमें भी जाना बंद कर दिया था। जो ये तो जो ये आंदोलन था, मतलब इनका जो मेन मोटिव था वो ये था स्वदेशी चीज़ों को अपनाना, ठीक है, स्वदेशी चीज़ों को क्या अपनाना इनका मेन मोटिव था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मुस्लिम लीग की स्थापना, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? 1906 में हुई थी। आगा खां, ढाका के नवाब सलीमुल्लाह, नवाब मुहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में दिसंबर 1906 ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना हुई थी। कब हुई थी? 1906, जिसे क्या बोलते हैं, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की क्या हुई थी, स्थापना हुई थी। अब क्या हुआ कि लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन और स्वदेशी आंदोलन का विरोध किया और अपने समुदाय के लिए विशेष सुरक्षा एवं एक पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग की। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बंगाल विभाजन का इन्होंने क्या किया, समर्थन किया, और जो स्वदेशी आंदोलन हो रहे थे, जो लाल बाल पाल और जो अभी आपने पढ़ा ना, लाल बाल पाल ने जो, जो महत्वपूर्ण नेता थे, उन्होंने जो चालू किया था उसका क्या किया था, विरोध किया था और अपने समुदाय के लिए, मतलब जो मुस्लिम समुदाय है उसके लिए विशेष सुरक्षा एवं पृथक निर्वाचन मंडल की क्या की थी, मुस्लिम लीग ने मांग की थी। अब आगे बढ़ते हैं, कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन 1906।
अगर कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1906 में अगर मैं बात करूँ तो दिसंबर 1906 में दादा भाई नौरोजी के नेतृत्व में 1906 में क्या दादा भाई नौरोजी के नेतृत्व में कोलकाता अधिवेशन में कांग्रेस ने भारतीय लोगों के लिए स्वराज, ठीक है, ये स्वराज के लक्ष्य को अपनाया। अपने अध्यक्षीय भाषण में नौरोजी ने यह घोषित किया कि कांग्रेस का लक्ष्य यूनाइटेड किंगडम की तरह स्वराज का क्या है, स्वशासन है। तो ये था आपका दिसंबर 1906 का कलकत्ता का जो अधिवेशन हुआ था वो तो अध्यक्षता किसने की थी, दादा भाई नौरोजी ने की थी। और यहाँ पर उन्होंने क्या घोषित किया था, ये घोषित किया था कि जो कांग्रेस का लक्ष्य है वो भी यूनाइटेड किंगडम की तरह क्या है, स्वराज का स्वशासन है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सूरत विभाजन 1907। 1907 के सूरत विभाजन में क्या हुआ था, कांग्रेस का दो दलों, गरम दल और नरम दल में क्या हो गया था, विभाजन हो गया था। देखिए ऐसा नहीं है कि 1905 में विभाजन हो गया था, ठीक है, विभाजन जो हुआ था वो कौन कब हुआ था, 1907 में हुआ था। और अगर आपसे पूछा जाए किस अधिवेशन में हुआ था तो सूरत अधिवेशन में हुआ था, ठीक है, सूरत अधिवेशन में हो गया था, एक गरम दल बन गया था, एक नरम दल बन गया था, ठीक है। गरम दल का नेतृत्व जो किया था लाला लाजपत राय ने किया था और बिपिन चंद्रपाल कर रहे थे, जबकि नरम दल के नेता जो थे वो कौन थे, गोखले जी थे, ठीक है। तो नरम दल में कौन थे, गोखले जी, और इस साइड जो मतलब गरम दल के जो नेता थे वो कौन कौन थे, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्रपाल, ठीक है, बाल पाल कहा था ना मैंने आपको, लाल बाल पाल, ठीक है। तो ये जो महत्वपूर्ण नेता है गरम दल के ये थे। अब नेक्स्ट देखते हैं अलीपुर बम केस। अब अलीपुर बम केस क्या है, तो 1908 में क्या हुआ था, मुजफ्फरपुर के मुख्य प्रेसिडेंसी जज, ठीक है, मुजफ्फरपुर के, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अलीपुर बम केस कब हुआ था तो 1908 में हुआ था, ठीक है। तो 1908 में मुजफ्फरपुर के जो मुख्य प्रेसिडेंसी जज थे जिनका नाम डी एच किंग्सफोर्ड था, उसकी क्या हत्या कर दी थी, क्या हो गई थी, हत्या कर दी थी। और एक क्रांतिकारी षड्यंत्र क्या रचा गया था और यह कार्य किसने किया था, खुदीराम बोस और प्रफुल्ला चाकी ने किया था, ठीक है। किसने किया था, प्रफुल्ला चाकी और खुदीराम बोस ने। कब, 30 अप्रैल 1908 को मजिस्ट्रेट के घर से निकले एक वाहन पर इन्होंने क्या क्या कहा, इन्होंने बम फेंका, ठीक है। क्या किया इन लोगों ने कि 1908 में मजिस्ट्रेट के घर से निकलकर निकलने वाला जो वाहन था उस पर क्या फेंका इन लोगों ने, बम फेंका था, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं।
मार्ले मिंटो सुधार 1909। जी हाँ दोस्तों, मार्ले मिंटो सुधार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, मार्ले मिंटो सुधार 1909 में लाए गए जब लॉर्ड मिंटो भारत का वायसराय था। तो मार्ले मिंटो सुधार कब लाया गया था? 1909 में लाया गया था, जब जो लॉर्ड मिंटो था वो कौन था? भारत का वायसराय था। इन सुधारों ने पृथक निर्वाचन मंडल को लाकर बांटो एवं राज करो की नीति के तहत सांप्रदायिकता को संस्थागत बनाने की नींव रखी और सुधारों के प्रावधान के अनुसार मुस्लिम केवल मुस्लिम उम्मीदवार को के लिए ही वोट कर सकता है। तो इसमें क्या हुआ था? पृथक पृथक निर्वाचन जो मंडल था उसको लाकर क्या किया था इन्होंने? बांटो एवं राज करो की नीति के अनुसार क्या किया था? सांप्रदायिकता जो थी उसकी, उसको संस्थागत बनाने की क्या रखी थी? नींव रखी थी, जिसके अनुसार क्या हुआ था कि जो मुस्लिम हैं वो केवल किसको वोट कर सकते हैं? केवल मुस्लिम उम्मीदवार को ही वोट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं लॉर्ड हार्डिंग का आगमन। लॉर्ड हार्डिंग का आगमन 1910 से 1916 तक लॉर्ड हार्डिंग भारत का कौन था? वायसराय रहा। इसके शासन की अगर महत्वपूर्ण घटना के बारे में बात की जाए तो इसके शासन की जो महत्वपूर्ण घटना थी वो क्या थी? दिल्ली दरबार थी। चलिए आगे देखते हैं। चलिए दिल्ली दरबार देखते हैं। दिल्ली दरबार क्या है देखते हैं। 1910 में क्या हुआ था? इंग्लैंड में राज्य अभिषेक हुआ। किसका राज्य अभिषेक हुआ 1910 में? किंग जॉर्ज पंचम। किसका? किंग जॉर्ज पंचम का राज्य अभिषेक हुआ। अब 1911 में क्या हुआ? जब वे भारत प्रवास पर आए, कौन-कौन? किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी। वो लोग जब भारत आए तो भारत के सम्राट और साम्राज्ञी के रूप में, ये साम्राज्य नहीं है, साम्राज्ञी है, ठीक है, फीमेल फॉर्म, साम्राज्ञी के रूप में राज्य अभिषेक के लिए क्या किया गया? एक दरबार का आयोजन किया गया, ठीक है। अब एक दरबार का जब आयोजन किया गया तो इस दरबार में क्या था? राजा ने भारत की राजधानी, ठीक है, जो भारत की राजधानी थी कलकत्ता, ठीक है, कलकत्ता से क्या स्थानांतरित की? दिल्ली स्थानांतरित कर दी, ठीक है। इस दरबार में क्या हुआ कि कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित करने की क्या कर दी? घोषणा कर दी। और इसी दरबार में जो बंगाल विभाजन हुआ था, ठीक है, जो बंगाल विभाजन हुआ था उसे क्या किया? उसे रद्द करने की घोषणा कर दी, ठीक है। इसलिए इसे क्या कहा जाता है? दिल्ली दरबार कहा जाता है, क्योंकि कलकत्ता से दिल्ली क्या हु, हुआ हुई थी, राजधानी स्थानांतरित करने की घोषणा हुई थी। चलिए आगे देखते हैं। दिल्ली षड्यंत्र केस 1912।
अगर दिल्ली षड्यंत्र केस 1912 की बात की जाए तो ऐसा कहा जाता है जो दिल्ली षड्यंत्र केस है वो रास बिहारी बोस द्वारा क्या रचा गया था, लेकिन यह भी क्या सिद्ध नहीं हो पाया था। 23 दिसंबर 1922 को क्या हुआ, जो वायसराय लॉर्ड हार्डिंग था, कौन? वायसराय लॉर्ड हार्डिंग था, उस पर क्या बम फेंका गया जब वो चांदनी चौक से उसकी क्या शोभा यात्रा निकल रही थी। क्या निकल रही थी? शोभा यात्रा निकल रही थी, और इसे क्या कहा जाता है? दिल्ली षड्यंत्र केस कहा जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। गदर पार्टी 1913। अब अगर गदर पार्टी की बात की जाए तो गदर पार्टी किस के संस्थापक या किसने बनाई थी? तो लाला हरदयाल, तारकनाथ दास और सोहन सिंह भकना। ठीक है, किस किसने? लाला हरदयाल, तारकनाथ दास और सोहन सिंह भाकना, ये भकना नहीं भाकना, भाखना ने क्या की थी? जो गदर पार्टी थी इसका क्या किया था? गठन किया था। अगर इसके जो इसका मुख्यालय है उसकी बात की जाए तो इसका जो मुख्यालय है वो कहाँ था? सैन फ्रांसिस्को था। ठीक है, कहाँ था? सैन फ्रांसिस्को था। नेक्स्ट चलते हैं कहाँ पर? होम रूल आंदोलन की ओर। ठीक है, होम रूल आंदोलन क्या था? 1915 से 1916। देखते हैं, बाल गंगाधर तिलक 1914 में मांडले जेल से क्या हुए? मुक्त किए गए। अब 1915 में क्या हुआ? उन्होंने पुनः कांग्रेस में प्रवेश किया। जब वो बाल गंगाधर 1914 से मांडले जेल से क्या रिहा कर दिए गए तो 1915 में उन्होंने क्या किया? फिर से कांग्रेस में क्या किया? प्रवेश किया। अब तिलक ने क्या किया? 28 अप्रैल 1916 को पुणे में किसकी स्थापना की? होम रूल लीग की क्या की? शुरुआत की। ठीक है, किसकी शुरुआत की? होम रूल लीग की शुरुआत की। अगर मैं बात करूं, ठीक है, अगर मैं बात करूं एनी बेसेंट, एनी बेसेंट ने आयरिश विद्रोही से प्रेरणा लेकर, ठीक है, एनी बेसेंट ने आयरिश विद्रोहियों से प्रेरणा लेकर क्या किया था? सितंबर 1916 में, सितंबर 1916 में क्या किया था? होम रूल आंदोलन की शुरुआत की थी। ध्यान दीजिएगा, होम रूल लीग की जो शुरुआत हुई थी वो किसने की थी? होम रूल लीग की शुरुआत तिलक ने की थी। ठीक है, होम रूल जो लीग थी उसकी शुरुआत तिलक ने की थी, परंतु जो होम होम रूल आंदोलन था उसकी स्थापना एनी बेसेंट ने की थी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सितंबर 1916 में क्या हुआ था? सितंबर 1916 में इस होम रूल आंदोलन की क्या हुई थी? शुरुआत हुई थी। उन्होंने दो समाचार पत्रों, यंग इंडिया, कौन-कौन से समाचार पत्र? यंग इंडिया और कॉमनवेल्थ की शुरुआत की। ये थोड़ा गलत लिखा हुआ है हिंदी में, मैं इसको लिख देती हूँ अच्छे से। किसकी शुरुआत की थी? कॉमन विल की शुरुआत की थी। दो समाचार पत्र कौन कौन से कौन कौन से थे? कॉमनवेल्थ और यंग इंडिया। लीग ने सत्याग्रह और सविनय अवज्ञा का क्या किया था? समर्थन किया था। ठीक है, लीग ने क्या किया था? सत्याग्रह और सविनय अवज्ञा का क्या किया था? समर्थन किया था। तो दोस्तों यही था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। इसके आगे का सेक्शन नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.